तारीफ़ों के पुल के नीचे एक मतलबी नदी बहती है। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम अवधेश और लेके हाजिर हूँ एक छोटी सी कहानी। कहानी कुछ यूँ है कि एक महाराजा थे जो अपनी प्रजा को बहुत ही बेहतर तरीके से ध्यान रखा करते थे, सुख दुख में उनका अच्छे से साथ दिया करते थे। कुछ भी होता था, किसी भी तरीके की समस्या है, आप महाराजा जी के पास जाइए, उनका प्रॉपर हल मिलेगा। तो प्रजा बहुत खुश थी। धीरे धीरे महाराजा की ख्याति जो है कि चारों तरफ जो है कि फैलने लगी। एक दिन होता क्या है कि महाराज भ्रमण पर निकलते हैं और रास्ते में उन्हें एक भिखारी मिल जाता है। महाराज सोचते हैं कि क्यों ना इस भिखारी को भी थोड़ा सा कुछ पैसे दे दिए जाएं ताकि इसका जो जीवन है वो बेहतर तरीके से बीत जाए या गुजर जाए। तो महाराज क्या करते हैं, एक सोने का सिक्का उस भिखारी को दे देते हैं और भिखारी क्या करता है कि खुश हो जाता है क्योंकि कभी वो सोने का सिक्का देखा नहीं रहता है। खुश इतना हो जाता है कि वो सिक्के को बार बार ऐसे उछालने लगता है और सिक्का जब उछालते उछालते होता है क्या कि नाले में चला जाता है। अब क्या है कि भिखारी दुखी हो जाता है। अब बार बार उस सिक्के को नाली में हाथ डाल के लगता है, खोजने लगता है। महाराज वहीं पे खड़े रहते हैं, किसी काम में बिजी हो जाते हैं। फिर उनका जब ध्यान जाता है तो वो देखते हैं कि जो भिखारी है उस सिक्को उसका लगता है कुछ खो गया है। बार बार नाली में वो हाथ डाल के उस उसको खोज रहा है। सैनिक को भेजते हैं पता लगाने के लिए, तो पता चलता है कि जो अपने सोने का सिक्का दिया है वही सिक्का उसका नाली में गिर गया, वो उसी को खोज रहा है। महाराज कहते हैं कोई बात नहीं, उसको आप दूसरा सिक्का दे दो ताकि वो पहले सिक्के को छोड़ लें और दूसरे सिक्के से अपना जीवन यापन बेहतर तरीके से करे। दूसरा सिक्का उसको दे दिया जाता है और दूसरा सिक्का जैसे ही उसको मिलता है फिर क्या करता है भिखारी अपने जेब में रखता है। जेब भी उसकी फटी हुई रहती है लेकिन जेब में उसको रख लेता है और फिर वो पहले वाले सिक्के को जा कर के ढूंढना शुरू कर देता है। महाराज फिर उसको बोलते हैं कि अभी अब क्या दिक्कत है, मैंने तो उसको सिक्के दे ही दिए हैं। तो महाराज को लगता है कि हो सकता है उसको दो सिक्के चाहिए क्योंकि एक सिक्के तो उसके जेब में है, एक सिक्का उसका नाले में चला गया। तो महाराज उसको एक सिक्के और दिलवाते हैं कि ताकि दो सिक्के में उसका जीवन बेहतर तरीके से गुजर जाए। उसके बाद उसके बावजूद भी भिखारी क्या करता है कि वो जो सिक्के दो अभी हो गए उसके पास, तो वो दोनों सिक्के रख लेता है। फिर वो जो पहला वाला सिक्का नाले में गिरा रहता है, फिर हाथ डाल कर उसको लगता है ढूंढने लगता है। महाराज फिर सैनिक को भेजते हैं, बोलते हैं कि ऐसा करो आप उस भिखारी को लेके आओ ताकि हम लोग पूछें कि उसकी क्या दिक्कत है, क्योंकि जितना मैंने उसको सिक्के दिए हैं उतने सिक्के में उसका जीवन जो है बेहतर तरीके से गुजर जाएगा। सैनिक जाते हैं और उस जो भिखारी है उसको पकड़ के वापस लाते हैं। उससे पूछते हैं कि अभी क्या दिक्कत है, मैंने जो आपको सिक्के दिए हैं उतने में तो आपका जीवन यापन अच्छे तरीके से हो जाएगा। तो भिखारी कहता है कि महाराज मैं पैसे तो आपने दे दिए लेकिन मैं खुश नहीं हूँ। खुश मैं तभी होऊंगा जब मुझे वो मेरा पहला वाला सिक्का मिलेगा। दोस्तों ये कहानी यहीं पे ख़त्म होती है और ये सीख हम लोग को यहीं दे के जाती है कि हम लोग क्या करते हैं कि अपना जो बीता हुआ कल है उसी को लेके बैठे रहते हैं, और जबकि हम लोग के पास ढेर सारी खुशियां हैं उस सिक्के के तौर पे उसको लेकर के खुश नहीं होते हैं। तो आपके पास जो आज में है, जो आपके आसपास है, उस खुशी को ध्यान दीजिए, न कि वो जो कल में चला गया है उसके ऊपर। कल मीन्स वो जो नाली में सिक्के चला गया उसके ऊपर। Thank you.